हलो फ्रेंड्स वेलकम टू बैंक एक्जाम गाइड आज हम आपके लिए लाए है इस वीडियो में हाउ टू अप्लाइ फॉर आईवपीएस ओनलाइन एप्रिकेशन फॉर्म कैसे आप सब्मिट कर सकते हैं आईवपीएस का ओनलाइन फॉर्म यह हम आपको आज इस वीडियो म का ओनलाइन एप्रिकेशन फॉर्म कैसे भरेंगे तो दोस्तों अगर आपने भी तक सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर दीजिए बैंक एक्जाम गाइड चैनल को और बैल आइकन पर जाके नोटिफाई कर लिजिए बैंक एक्जाम अपडेट पाने के लिए आप सब्मिट कीजिए इसके बाद में आपको IPS का ओफिशल पेज खुल जाएगा इस तरह से यहां पर जाने के बाद आप देख सकते हैं यहां पर क्लिक हेर इस तरह से नोटिफिकेशन आते रहेंगे आपको यहां पर देख जाएगा क्लिक हेर फॉर अप्लाय नियु आप अब हैजिशन नहीं किया है तो आप यहां पर पर कर सकते हैंATOR किस यहां पर एक बूदीर क लिए तो आप यहां पर यहां पर जोगिन फॉर आरिव सब्सक्राइब कर सकते हैं तो अगर आपने अगर अभी तग रेइस्ट्रेशन नहीं किया है तो यहां जाके आप क्लिक हेर फॉर नियो रेइस्ट्रेशन पर क्लिक किजिए इसके बाद में दोस्तों आपको इंपोर्टेंट पॉइंट्स दिखाएगा यह आप अच्छी से र क्याच इठ्स आपको दिखेएहेंगी जिसमें पहली से फोगी बेसिक इंफॉर्मेशन फोटो एड्ट सिंगनेट्र टिटैयल्स प्रुव्विव औन पेमिन इसमें सबसे पहली इंफॉर्मेशन आपको स्टैप बाई स्टैप को आगे भड़ना होगा इसमें आपकी सबसे लोग ऐसा करते हैं कि अपना सरनेम अलग डाल देते हैं कभी-कभी गलती से तो उसके बाद में उनको एफिडविट बनवाना पड़ता है इंटर्वीव में उनकी प्रॉब्लम हो जाती है फादर नेम गलग हो जाता है मिस्टेक से तो इस प्रोसेस में अराम से टाइम लीजि कीजिए उसके बाद में चेक कीजिए फुल नेम आपका यहां पर इस ब्लॉग में आ रहा है या नहीं आ रहा है देन अब आगे बढ़िए इसके बाद में आप अपने मोबाइल नंबर डालीए एक गपर डेल चैक्ट है तो आप डाल सकते हैं इमेल आइडि यहां पर डाल वें next करेंगे तो आपको इस तरह से एक icon आएगा are you sure the data entered is correct अगर आप अभी भी edit करना चाहते हैं इसको तो edit कर लीजिए अच्छे से देख लीजिए इसके बाद में आपको अगर ok करना होगा यहाँ पर ok दबाने के बाद में आप second step में आ जाएंगे second step जो होगी उसमें आपको photo और signature upload करने होगे आप ध्यान रखिएगा आपके recent जो photograph है वही upload किजिएगा तो friends आप यहाँ पर देख सकते हैं note में आपको हर एक-एक information मिल जाएगी photo की size क्या होनी चाहिए क्या होनी चाहिए signature क्या कितने MB का होना चाहिए कितने KB का होना चाहिए अच्छे से आप read कर लिजिए इन instructions को इसके बाद में आप यहाँ पर choose file पे click कीजिए photo को upload करने के लिए choose file को upload करने के बाद में आप देख सकते हैं इस तरह से एक icon open हो जाएगा जहां भी आपके PC में आपकी laptop में आपकी photo save है वहां जाके उसे open कीजिए और यहाँ पे आपकी photo upload हो जाएगी इस तरह से आप signature upload कर सकते हैं अपने इसके बाद में आपको upload process complete करने के बाद में आपको preference बताने होगी तो इसमें सबसे पहले आता है basic information basic details basic details में आपको दोस्तो category बताने होगी अपनी जो भी आपकी category है general OBC ST SC अच्छे से ध्यान से बढ़िएगा इसके बाद में are you a person with disability अगर आप PWD category से belong करते हैं तो yes कीजिए और सारी information fill कीजिए उसकी और अगर नहीं है तो no की आगे बढ़िए इसके बाद में नीचे आप देखेंगे कि इस तरह की information मिलेगी आपको basic information are you ex-serviceman ex-serviceman है तो उसकी पुरी detail डालिए आप यहां पे कितने years क्या everything नहीं है तो no no करके आप आगे बढ़ सकते हैं अपना religion डालिए जो भी आप हैं Hindu Muslim से किस इसाइग अगर आपने इससे पहले गी exam दिया है तो आपको यहां पर फिल करना होगा अ अपना यहां पर फिल करना होगा कि registration number डालना होगा यहां पे यह application name अगर 12 में दिया है ऑपने तो यहां पर आपको ड़्यारों डालना होगा अगर अगर आपने नहीं दिया है तो आपको करके आगे भर सकते हैं इसके बाद में नेशनलिटी पूछता है या आप से nationality आपके जो भी है आप बता सकते हैं यहाँ और इसके बाद में अपना state जो भी state center which center of exam belong यहाँ पे आप अपना select कर सकते हैं list में state code डालेंगे यहाँ पर center of examination आप यहाँ पर choose कर सकते हैं list में इसके बाद में आपको date of birth फिल करने होगी अपनी इसके बाद में हम देखेंगे date of birth फिल करने के बाद में आपको यहाँ पर आपने जैंडर सूज करना होगा, मैटल स्टीटस डालना होगा, अपने father name, mother's name डालना होगा, आपको यहाँ पर ध्यान से डालिएगा ताकि आपको affidavit ना बनवाना पड़े बाद में तो आप यहाँ पर जाके इसे क्लिक कीजिए, same as permanent address यहाँ पर अपने आप आजाएगा इसके बाद में आपका अगर journal category है तो आपकी 600 rupees इसकी fees है और other categories की fees अलग अलग है ST की अलग है, SC की अलग है, 100 rupees है इन सब की, OBC की अलग है तो friends, यहाँ पर आप देख सकते हैं आपकी fees amount यहाँ पर आ जाएगा यह सब पूरा fill करने के बाद में आपको क्या करना होगा, आपको यहाँ जाके validate your details करना होगा validate your details पर click करने के बाद में आपकी पूरी details जो भी आपने fill की है अभी तक इसमें validate हो जाएगी उसके बाद में, आप save and next पर जाके click कर सकते हैं और यह आगे fill हो जाएगा आगे भढ़ने के बाद आप देखते हैं आपकी qualification और experience के बारे में पूछ रहा है, languages वगेरा सब कुछ यह पूछ रहा है तो यहाँ पे आपको आके अपने graduation की जो भी आपकी degree है वो डालनी होगी, subject stream जो भी है date of passing, exact date डाल दीजेगा mark sheet देके साबधानी पूरवग इस form का fill की जेगा मैं फिर से आपको कहा रहा हूँ percentage of marks जो भी है और अगर आपने post graduation की है post graduation की degree हाँ पे select कीजिए जो भी आपको यहाँ पे list मिल जाएगी उसमें से जो भी आपकी degree है select stream कीजिए, date of passing, percentage डालिए professional qualification अगर आपको pass कोई है तो आप यहाँ पे fill कर सकते हैं subject streams का जो भी है date of passing वो जो भी है percentage डाल सकते हैं अगर आपको अपने degree यहाँ पे नहीं मिलती है इन list में तो others में जाके आप अपने degree को subject stream fill कर सकते हैं और यहाँ पे submit कर सकते हैं साथ ही में उसकी सारी information और उसके अलावा do you have any operating working and knowledge in computer system yes तो yes, no तो no इसके बाद में बढ़ते हैं हम आगे या किसी भी तरह से कोई work किया है तो यहाँ पे आप अपना पूरा information fill कर सकते हैं experience का अगर नहीं है तो आपको यह खाली छोड़ दिना है इसके बाद में other details में आपके languages पूछता है languages known आप जो जो जानते हैं read, write, speak तीनों जो जो भी है उस पे tick कर सकते हैं इसके बाद में ध्यान से देख लिया होगा आपने उसके बाद में आपको save and next करना होगा save and next करने के बाद में आपका यह इस page में आपको देखना होगा कि आपकी क्या preference है आप कौन सा bank चूस करना जाते हैं आप देख सकते हैं यहाँ पे एक एक बेंकगे कर सकते हैं, यहाँ पर आता जाएगा, यहाँ से बाएगे करेंगे हैं यहाँ से बुसरी आपको यहाँ से शुरी करेंगे से उन आप कोई चाहएं का Candidates का कैसे पेमेंट करना है आप आपने इंफोर्मेशन फिल कर ली है तो आप पर प्रेश्ट्रेशन फॉर्म पर जाके अपना पासवर्ट डाल कर पे प्रेश्ट पर पहुंच जाएंगे प्रेश्ट पर जाके आप यहां पर आपका हमांट मिल जाएगा जो भी आपका हमा mention करना है अच्छे से देखके इसके बाद में submit करेंगे आप तो submit करने के बाद में यह बुलेगा do you want to submit तो आपको okay करना है अगर नहीं करना है तो cancel कीजिएगा इसके बाद में आगे बढ़ेंगे तो यह बुलेगा please wait while you are retiring to payment gateway तो आपको यहां पर wait करना है अपना ब्राउजर को ना refresh कीजिएगा ना close कीजिएगा यह आपके पास debit card credit card है जो भी है उसको निकाल के रखिएगा IMPs से भी कर सकते हैं wallet से भी कर सकते हैं इसके बाद में यह आगे process भड़ेगी इसके बाद में यह आपका पूछेगा आपको जो भी option लेना है यहां पर credit card debit card जिस भी option से आपको चूज करके payment करना है online payment बहुत ही simple है बहुत easy है यहां पर आपको अपना card number डालना होगा expire date डालनी होगी उसकी जो की आपको card पर mention दिख जाएगी और साथ ही में CVV number डालना होगा जो की card के back side में होता है इसके बाद में आपको इस तरह से आपका जो भी bank का है वो mastercard secure code की तरफ ले जाएगा जो भी आपने registered mobile number है bank से जो जो जोड रखा है आपने या फिर email ID है वो उस पर पहुंच जाएगा और यहां पर उसके उस number पर आपके पास OTP number आएगा वो आपको fill करना होगा message में देखके यहां पर और submit करना होगा submit करने के बाद में आपको यह बुलेगा your payment is request being processed तो आपको कुछ नहीं करना है यहां पर ध्यान रखेगा और रिफ्रेश करना है इसके बाद में आपका payment हो जाएगा within 10 to 20 seconds में और यहां पर आपको success लिखावा जाएगा और आप इसको प्रिंट भी कर सकते ह है इस तरह से इसके बाद में आप वापिस से बैक आके अपने home page पर सकते हैं जहां से आपने form fill किया था वहां जाके आप अपने preview ले सकते हैं जो भी आपने form fill किया है उसका कि form का last preview क्या है कोई details में problem तो नहीं है तो आप जाएगे login, login करना है आपको यहां से और अपना ज बर-बर काम में आएगा, registration number यहां डालिए अपना password डालिए, submit किजिए, submit करने के बाद में आपका जो भी आपने form fill किया है वो preview आपको देख जाएगा यहां पे, आपका नाम देख सकते हैं, सारे details देख सकते हैं और आपको यहां पे right side में print का option देखेगा, वहां जाके पोस्ट आपके लिए description में डाल दिये हैं, आप उन पे जाके और अच्छी से guide information ले सकते हैं, आज के लिए इतना ही और जूडे रहिए हम से, for more details and latest updates of bank exams, you can visit हमारी website www.ivpsrecruitment.in and subscribe this channel, दोस्तो साथ ही में, you can use our comment section below for any query, और साथ ही में friends, you can also join us on Facebook page, जो की है IBPS guide, wish you very all the best friends.